नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे Lobe Pump के बारे में। यह एक पॉजिटिव डिस्प्लेसमेंट पंप है और पॉजिटिव डिस्प्लेसमेंट पंप में रोटरी पंप के अंतर्गत आता है। कह सकते हैं कि रोटरी पंप का ही एक टाइप है Lobe Pump. अब इस पंप को इस्तेमाल क्यों किया जाता है? इस पंप का प्रयोग हम करते हैं जब हमें स्लज को हाई ड्राई मैटर के साथ पंप करने की आवश्यकता होती है, तब इस तरह के पंप का इस्तेमाल किया जाता है। अब जो sludge with high dry matter है वो मड स्लरी हो सकता है, सीमेंट स्लरी हो सकता है, जिप्सम हो सकता है, सॉसेज विद वेजिटेबल हो सकते हैं, केमिकल्स हो सकते हैं, मीट ऑफल हो सकते हैं इत्यादि। तो इन सब की अगर पंपिंग करनी है तो उस स्थिति में Lobe Pump का इस्तेमाल किया जाता है। अब बात करते हैं कि जो Lobe Pump है वो दिखने में कैसा होता है। ये डायग्राम आपके सामने है और ये दिखने में बिल्कुल जो एक्सटर्नल gearpump होता है जो यहाँ पर है, ये बिल्कुल दिखने में इसकी तरह ही होता है अगर आप दोनों डायग्राम को देखते हैं। बट फ़र्क सिर्फ इतना होता है कि यहाँ पर हम जो गियर यूज़ करते हैं उस पर टीथ बने होते हैं जो स्पर गियर हैं gearpump में, लेकिन जो Lobe Pump होता है उसमें ये जो रोटर हम इस्तेमाल करते हैं उस पर टीथ की बजाय ये लोब्स बने होते हैं। अब बात करते हैं इसकी कंस्ट्रक्शन की। सबसे पहले बात करें, इसमें एक सक्शन साइड या इनलेट होता है, ये इसकी इनलेट या सक्शन साइड है। उसके बाद ये इसकी डिलीवरी साइड है या आउटलेट इसको कहा जा सकता है। और उसके बाद ये इसकी केसिंग होती है, जिस केसिंग में हम जो रोटर हैं उसको माउंट करते हैं। तो इसमें दो रोटर लगे हैं, ये पहला रोटर है तो ये दूसरा रोटर है, और इसके रोटर पर ही ये लोब्स बने होते हैं। और रोटर के जो लोब्स हैं और जो केसिंग है इनके बीच का ये जो ब्लैक स्पेस आपको नज़र आ रहा है, ये इधर यहाँ पर, इसको हम कैविटी या पॉकेट कहते हैं जिसमें लिक्विड को कैरी किया जाता है। अब बात आती है कि जो भी रोटर हम इस्तेमाल करते हैं उस पर जो लोब्स की जो संख्या है वो कम हो सकती है, ज़्यादा हो सकती है। अगर आप इस डायग्राम में देखें तो यहाँ पर क्लियर, बिल्कुल क्लियरली विजिबल है, यहाँ जो रोटर इस्तेमाल किए गए हैं उस पर चार लोब्स बने हुए हैं, यहाँ पर तीन लोब्स हैं एक रोटर के ऊपर। यहाँ पर थोड़ा अगर आप ध्यान से देखें, यहाँ पर एक और एक दो, दो लोब्स बने हुए हैं, मतलब कि ये टू Lobe Pump है, ये थ्री Lobe Pump है, ये फोर Lobe Pump है। तो आवश्यकता के अनुसार लोब्स की जो संख्या है वो कम या ज़्यादा हो सकती है। अब बात करते हैं Lobe Pump की जो वर्किंग है वो किस प्रकार से होती है। तो यहाँ पर हमने जो Lobe Pump लिया है वो थ्री Lobe Pump है, एक रोटर पर तीन लोब्स बने हुए हैं। तो यहाँ पर जो ये पहला रोटर है जो आपको दिखाई दे रहा है क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेट कर रहा है, इस रोटर को हम एक प्रकार से ड्राइविंग रोटर या ड्राइवर रोटर बोल सकते हैं, जिस ये एक पावर ड्रिवन होता है जिसे एक प्राइम मूवर या इलेक्ट्रिक मोटर की मदद से रोटेट किया जाता है। जब ये रोटर रोटेट करता है तो इसके साथ में जो दूसरा रोटर मैसिंग में होता है वह भी रोटेट करना शुरू कर देता है। अगर ये रोटर क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेट करेगा तो ये रोटर इसकी opposite direction anti clockwise direction में रोटेट करेगा, क्योंकि अगर आप देखें ये क्लॉकवाइज रोटेट कर रहा है और ये एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेट करता है। हमें ध्यान ये रखना है जब भी हमें इसकी पंप की मदद से कार्य करना है तो सबसे पहले Lobe Pump को स्टार्ट करने से पहले पंप की जो केसिंग है, ये वाली जो केसिंग है, इसको हमें लिक्विड से भर लेना है। और पंप को स्टार्ट करने के बाद जब ये रोटर रोटेट करना शुरू करता है तब आप देखेंगे कि जो ये केसिंग और जो लोब के बीच की जो पॉकेट या कैविटी है उसमें जो लिक्विड है वो एक प्रकार से ट्रैप हो गया है। तो यहाँ पर अगर देखें, यहाँ पर ये इसके अंदर ट्रैप हो गया है और ये जो लोब्स हैं इन लोब्स की मदद से यहाँ पर इसको फोर्स किया जाता है। और फोर्स करने के बाद क्या है कि नीचे की तरफ यहाँ ये ट्रैप हुआ है इस कैविटी या पॉकेट में, तो यहाँ से इन लोब्स की मदद से इसको फोर्स किया जाता है। और उसके बाद इस लिक्विड को जब फोर्स करेंगे तो अंडर प्रेशर ये जो लिक्विड है ये हमारा डिलीवरी ट्यूब या डिलीवरी साइड या जो आउटलेट है वहाँ पर ये डिलीवर हो जाएगा। तो एक प्रकार से अगर हम बात करें इस प्रकार से इसमें जो वर्किंग है वो होती है। तो जैसा हमने बात की थी कि जो Lobe Pump है वो एक्सटर्नल gearpump की तरह ही होता है, लेकिन जो Lobe Pump की बात करते हैं इसका जो फ्लो रेट है वो यूनिफॉर्म नहीं रहता gearpump की तरह, क्योंकि जो Lobe Pump है इसमें जो हम फ्लूइड फ्लो करते हैं वो एक प्रकार से क्या होता है, जो लिक्विड इसमें फ्लो किया जाता है वो पल्सेटिंग होती है, उसकी जो आउटलेट है वो पल्सेटिंग होती है, एक्सटर्नल gearpump की तरह बिल्कुल ही कॉन्टिन्यूस नहीं होती। और यही कारण है कि जो Lobe Pump है इसका जो वियर है वह भी कम होता है। तो दोस्तों आज हमने इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस किया रोटरी पंप का ही टाइप Lobe Pump के बारे में, इसकी कंस्ट्रक्शन किस प्रकार से होती है, इसकी वर्किंग किस प्रकार से होती है, इसमें क्या-क्या कंपोनेंट्स होते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा आप इसको लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ, स्टूडेंट्स के साथ, और जल्दी हाजिर होते हैं एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद, आपका दिन शुभ रहे।